तो ये जानकारी देते हुए बीजेपी के नेता कि क्या कुछ कारिक्रम विक्टोरिया मेमोरियल में रहने वाला है प्रधान मंत्री मोधी का लेकिन उससे पहले नेता जी भवन और फिर नाशनल लाइबरेरी प्रधान मंत्री मोधी जाएंगे नाशनल लाइबरेरी के बाहर ह आमित नाशनल लाइब्रेरी जब पहुंचेंगे प्रधान मंत्री मोदी आपने कहा के पहले नेता जी भवन और उसके बाद यहां का कारिक्रम यहां कितनी देर तक रुखेंगे और नाशनल लाइब्रेरी में क्या-क्या कारिक्रम आयजित होंगे जिसमें शिर्कत करेंगे प पूरी तैयारी यहां पर कर ली गई है पहला जो 10 मिनिट होगा प्रदान मंत्री का वो सिर्फ नेता जी सुभास चंदर बोस का जो आर्ट गैलरी जो बनाया गया है विरासत को लेकर उसका मुआइना करेंगे उसका जाय जा लेंगे और उसके बाद 3 बच कर 45 मिनिट जो की कि उन का कलाखारों से बातचीत करेंगे अब यहां पर कलाखारों से बातचीत करेंगे और नेता जी बंगल कवणा जो के रास्ते होते हूँ निता जी भवण जाने का कारेकरम अभी बताया जा रहा है और वहां जैसे जाएंगे उसके बाद इसी सड़क से होते हुए अलिपूर रोड से होते हुए दर नाशनल लाइबरी में वो पहुचेंगे और उसके बाद यहाँ पर 45 मिनट का कारेकरम रहने की यहाँ पर प्रदान मंतरी अक्रिवल 45 मिनट तक नाशनल लाइबरी में मौझूद रहेंगे प्रदान मंतरी मोधी जहां वो कलकारों से मिलेंगे और समेलन में जो लोग हैं उनसे भी संभात करेंगे इस बीच आपको यह भी बताते चले देश में आज नेता जी सुभाश अंद्र बोस की 125 भी जहनती मन मनाने के लिए आज कोलकाता पहुंचेंगे और यहाँ पर उनके कई कारेक्रम है लेकिन आपको यह भी बता दें कि मोधी सरकार आज नेता जी की जहनती को पूरे देश में पराकरम के रूप में मना रही है और इस मौकी पर खास़तौर पर कोलकटा में कई कारेक्रम रखे गए हैं जिसमें प्रधान मंत्री मोधी शामिल होंगे इस मौकी पर पीम नेता जी के खतों के आधार पर लिखी गई एक किताब का भी लोकारपन करेंगे और साथी डाक टिकेट भी करेंगे जारी नेता जी के बंगाल में चुनाव से पहले पीम का ये दौरा काफी नेता जी की 125 वी जयंती का जश्न पीम का नेता जी को नमन हिंडोस्तान की आजादी हमारे देश की आजादी तुम मुझे कून दो मैं तुम्हें आजादी दूगा नेता जी सुभाष चंद्र पोस वो नाम जिसने देश की आजादी के न सिर्फ सपने दिखाए बलकि आजादी के लिए जान लुटा देने का जजबा भी पैदा किया देश की आजादी के लिए ना सिर्फ जंग लड़ी बलकि आजादी की लड़ाई में मील का पत्थर भी बन गए आजादी के इसी जननायक की आज 125 वी जैनती की मौके पर प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी कोलकाता में रखे गए कारिक्रमों का हिस्सा बन कर आजादी में उनके योगदान और बलिदानों को एक बार फिर यादगार बना रही है उनका 125 वा जनुम दिन पालन हम लोग कर रहे हैं पूरा देश में अच्छी बात है केंद्रिय सरकार नरींद्र मोदी जी का नित्वित्व में आज का ये दिन पारक्रम दिवस सिप पूरा देश में हम लोग मना रहे हैं बीजेपी पश्चिम मंगाल में नेता जी की 125 वी जैनती को पारक्रम दिवस के रूप में मना रही है और इस मौके पर कोलकता में पीम के हाथों नेशनल लाइब्रेरी में नेता जी पर प्रदर्शनी के उद्गाटन, विक्टोरिया मेमोरियल में कारिक्रम, नेता जी के खतो पर आधारित किताब का लोकारपन और इंडियन नेशनल आर्मी के सिनानियों के समान के साथ डाक ट और यहां पर देख सकते हैं आपके पूरी तरीके से National Library में पूरी तयारी कर ली गई है, इसके गेट को फूलों सो सजाया गया है National Library को, यहां पर आप देख सकते हैं और पूरी तयारी यहां पर कर ली गई है, हर तरफ आप देखेंगे कि नरिंदर मोदी प्रधान मंत्री की त पीम का नेता जी को नमन अपने दौरे से पहले पीम ने नेता जी को याद किया और ट्वीट करके लिखा महान स्वतंद्रता सेनानी और भारत माता की सच्चे सपूर नेता जी सुभाश्चंद्र पोस को उनकी जन्म जयंतिपत शत्शत नमन प्रधान मंतरी मोधी का कोलकता का ये दौरा ऐसे समय पर हो रहा है जब पश्चिम बंगाल में अगले कुछ महीनों में विधान सभा चुनाव होने वाले हैं ऐसे में पीम का ये दौरा बंगाल में बीजेपी की राजनीती में पारा चढ़ाने का काम करेगा बीजेपी बंगाल चुनाव को लेकर जोर शोर से जुटी हुई है और बंगाल में अपने कैम्पेन को धार देने के लिए कोई मौका नहीं चूक रही है इस बार बीजेपी बंगाल में सत्ता पाने की हर संभव कोशिश कर रही है जिसके लिए दोसों से ज्यादा सीटें जीतने का लक्ष भी रखा गया है वहीं टीमसी में भागम भाग मची है और उनके नेता लगातार अपनी पार्टी छोड़ रहे है जिसका सीधा फायदा बीजेपी को हो रहा है पश्य मंगाल में चुनाव आए तो वहां नेता जी च्तुभाष चंद्रबोस की विरासब को लेकर भी घमासान शुरू हो गया तेज जनवरी को नेता जी की जैनती को बीजेपी पराकरम दिवस कह रही है तो ममता इसे देश नायक दिवस कहकर इस मौके पर कारिकरम कर रही है बंगाल में नेता जी के नाम पर बीजेपी ने हमेशा ही उनके साथ अन्याई किये जाने का आरोप लगाया है जिसके लिए वो कई बार कॉंग्रिस को घेर चुके हैं तो टीमसी का आरोप है कि बीजेपी चुनाओं से पहले सियासी फायदा उठाने के लिए नेता जी को याद कर रही है बीजेपी नेता जी सुभाश्चन्र बोस की विरासत में अपने लिए कई तरह के फायदे देख रही है नेता जी की विरासत पशिम बंगाल में बीजेपी को ताकतवर बनाएगी क्योंकि बंगाल में नेता जी को आज भी बहुत एहमियत दी जाती है नेता जी की विरासत हासल करने के लिए मोधी सरकार नेता जी की सीक्रिक फायलों को सार्वजनिक कर चुकी है और फाइलों को डिजिटलाइज भी कर दिया गया है चुनावी माहौल में नेता जी की उपेक्षा के नाम पर बीजेपी, कॉंग्रेस और ममता बनर जी को घेर सकती है क्योंकि पीएम मोदी पहले भी कई बार नेता जी के साथ अन्याई की ये जाने का आरोप कॉंग्रेस पर लगा चुके हैं साथियों अपने लक्ष के प्रती जिस व्यक्ति का इतना साब विजन था लक्ष को हासिल करने के लिए जो अपना सब कुछ दाओं पर लगाने के लिए निकल गया हो जो सिर्फ और सिर्फ देश के लिए समर्पीद हो ऐसे व्यक्ति को याद करने भर से ही पीड़ी दर पीड़ी प्रिरित हो जाती है पश्चिम बंगाल पहुचकर नेता जी को याद करने का पीएम कई पहला मौका नहीं है वो पहले भी कई बार बंगाल में सुभाश शंद्रबोस को याद करके उनहें अमन कर चुके हैं देश की आन, बान और शान रहे नेता जी से प्रधान मंत्री का खास लगाव रहा है यही वज़ा है कि पीएम के दौरे के राजनेतिक मायने भी निकाले जा रही है मोधी सरकार ने हमेशा ही नेता जी को भरपूर्द तवज्जो दी है जिसमें बंगाल चुनाव को देखते हुए और भी तेजी आ गई है यही वज़ा है कि बंगाल के मुख्यमंत्री ममता वनर जी को भी पीएम के पराक्रम दिवसका रिक्रम में शामिल होना पड़ रहा है बंगाल में इस साल होने वाले विदान सबाब चुनावों से पहले नेता जी सुभास चंद्र बोज की 125 वी जैनती के समहारों पर भी राजनितिक जंग छिड़ती नजर आ रही है एक और केंद्र सरकार नेता जी की 125 वी जैनती को पराक्रम दिवसके तौर पर मना रही है तो दूसरी और ममता सरकार ने इसे देश नाएक दिवसके तौर पर मनाने का फैसला की और मनाया भी जा रहा है तो नेता जी को लेकर सियासत इस सब के भी जहां केंदर सरकार ने पराद